पंजाब में एक मार्च से 17 मार्च के बीच कोरोना के केस चार गुना बढ़ गए हैं एक मार्च को कोरोना के मरीजों की संग्या 500 थी जो 17 मार्च को बढ़ कर 2045 हो गए राज़े में गुरवार को एक ही दिन में 49 मोते दर्स की गई पंजाम में कोरोना के कारण गुर्वार को 32 मरीजों की मौत हुई जबकि 24 घंटे में 2,387 नए केस सामने आए राज्य में महमारी से मरने वालों के कुल संख्या 6,204 हो गई स्वास्ते विभाग के आकड़ों के राज्य में इस समय कोरोना के 14,366 मरीजों का इलाज हो रहा है इन में 274 मरीज, ऑक्सिजन और 21 वेंटिलीटर पर है 24 घंटे में 32 लोगों की मौत हुई उनमें होश्यार पूर जिले के आठ जालंदर केच है अमरित सर्क और लोदियाना के चारचार, गुर्दासपूर, रोपड और नवा शहर के दो-दो और बर्नाला, कपुर्थला, पतियाला और संगरूर के एक-एक मरी शामिल है पंजाब के जालंदर जेले में पिछले एक हक्ते से कुरूना की केसों में रिकॉर्ड बढ़ोतरी हुई है गुर्वार को करीब 6 महीने के बाद जालंदर में 500 से जादा केस दर्ज किये गए यहां 24 घंटे में 510 नई मामने सामने आए और 5 मोती दर्ज हुई जालंदर की नॉडल ऑफिसर डॉक्टर टीपी सिंग के अनुसार केसों में बढ़ोतरी होने के पीछे लोगों की लापर वाही ही है वो पहले कुरूना के नियुमों का पालन कर रहे थे वो इस बारे में जागरूप भी थे लेकिन अब बचाओ के उपाए नहीं करते इसलिए लगातार केस बढ़ रही है अगर आपको रिपोर्ट पसंद आई तो उसलाइक को शेय करें साथ ये प्रिव्यूज हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं डेली रेंडिंग न्यूज के रिपोर्ट सब्सक्राइब करे हमारा चैनल ऐसी ही लेटिस्ट और इंट्रस्टिंग न्यूज के लिए